पाकिस्तान से आया टिड्डियों का एक दल यूपी में भी प्रवेश कर चुका है और उन्नाव में हमला भी बोल चुका है। यहाँ कई बीघे मक्के की खेती चट कर दी गई है। फसल चट करने से किसानों को लाखों रुपए के नुकसान का अनुमान है। जीपीएस और गूगल मैपिंग से टिड्डी के दलों पर निगरानी रखी जा रही है। इस समय एक दल झांसी के आसपास देखा गया है। यूपी में टिड्डी के दो दलों के प्रवेश करने की जानकारी मिल रही है। बताया जा रहा है कि टिड्डियों का यह दल पाकिस्तान से भारत में आया। तीन दलों में बटी टिड्डियां अब तक गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश में हमला कर चुकी है। यहां पर कई बीघा फसल चट करने के बाद अब यूपी में प्रवेश कर गई है। बीते दिवस उन्नाव में एक टिड्डी दल ने हमला किया। उन्नाव में टिड्डियों के आसीवन और सफीपुर क्षेत्र के कई किसानों को लाखों की चपट लगाते हुए कई बीघे मक्का एवं गन्ना की फसलें नष्ट कर गई। इसके साथ ही कानपुर, मथुरा, आगरा, झांसी, इटावा और कन्नौज में भी खतरा मंडरा रहा है। इन जिलों में भी अलर्ट जारी किया गया है। कृषि वैज्ञानिकों का बताना है कि 25 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा की दिशा में उड़ने वाला टिड्डी का दल रात में हमला करता है। एक टिड्डी दल 8 से 10 घंटे में करीब 100 किलोमीटर का सफर तय करता है। एक बार भोजन के बाद जब 100 किलोमीटर उड़ता है, फिर भूख लगने के बाद क्षेत्र में पड़ने वाली फसलों को चट कर जाता है। बताया जाता है कि टिड्डी दल रात में पेड़ और फसलों पर ही बैठता है और फिर सूरज की पहली किरण निकलने के साथ ही उड़ान भर देता है। उन्नाव में डिप्टी डायरेक्टर कृषि डॉक्टर नंद किशोर का बताना है कि मौजूदा समय में टिड्डियों के दो दल उड़ रहे हैं। उनकी लोकेशन चेक करने के लिए झुंड के गूगल और जीपीएस के माध्यम से कवर किया जा रहा है। यह रात में खेतों पर बैठकर फसल चट करने के बाद सुबह में उड़ान भर लेता है। ऐसे कीटों की उम्र अलग अलग प्रजातियों के हिसाब से होती है। पाकिस्तान से आने वाली टिड्डियों का दल टूटकर तीन हिस्सों में बट गया है। एक दल करीब सवा किलोमीटर, दूसरे दल करीब साढ़े तीन किलोमीटर पर इस क्षेत्र में उड़ रहा है। माना जा रहा है कि एक किलोमीटर क्षेत्र वाले दल में एक करोड़ से भी ज़्यादा टिड्डियां हैं। इसमें पहले दल झांसी सीमा से मध्य प्रदेश के छतरपुर में महोबा में प्रवेश करके हवा की दिशा में चला तो दूसरा फतेहपुर से प्रयागराज की ओर जा सकता है। दूसरा दल बीना के पास देखा गया है, जिसके जालौन से आकर हमीरपुर की तरफ बढ़ने का अनुमान है। तीसरा दल जयपुर में देखा गया है, जो हवा की दिशा में चलकर आगरा से इटावा, कन्नौज, कानपुर और उन्नाव की तरफ बढ़ रहा है। टिड्डी दल के हमले को देखकर शासन के निर्देश पर कृषि विभाग ने गांवों को अलर्ट कर दिया है। ग्रामीणों को प्रशिक्षित करना शुरू कर दिया गया है। कानपुर में जिलाधिकारी डॉक्टर ब्रह्मदेव राम तिवारी ने कृषि एवं राजस्व अफसरों को समस्त इंतजाम करने के आदेश दिए हैं। कानपुर में अलर्ट जारी कर दिया गया है। कानपुर के उपनिदेशक कृषि धीरेन्द्र सिंह ने बताया कि लगातार टिड्डी दल पर नजर रखी जा रही है। मध्य प्रदेश और राजस्थान के रिहायशी इलाकों में भी टिड्डी दल कोहराम मचा रहा है। इससे बचाव के लिए प्रशासन ने कई निर्देश जारी किए हैं।
नगर पालिका एवं नगर पंचायत में पानी के टैंकर भरकर रखने का निर्देश दिया गया है। दमकल वाहनों को पानी से भरकर तय स्थानों पर रखने को कहा गया है ताकि जरूरत पड़ने पर इनके प्रयोग किए जा सकें। उप निदेशक कृषि किसानों से बातचीत करके पाँच पाँच ट्रैक्टर प्रत्येक विकास खंड में खड़ा कराए हैं। जिला उद्यान अधिकारी सब्जी उत्पादक किसानों को सावधान कर रहे हैं। बलुई मिट्टी की जुताई करके जल भराव करने को कहा गया है ताकि टिड्डियों के विकास की संभावना को कम किया जा सके। वहीं किसानों को निर्देश दिया गया है कि टिड्डियों को देखते ही जोर जोर से शोर मचाएं, खाली टीन के डब्बे बजाएं, थाली एवं ताली बजाएं, खेतों में धुआं भी करें ताकि टिड्डियों का झुंड वहां ठहराव न कर सके।